अस्सलाम अलेकुम भचोज सब कैसे हैं उमेद है आप सब खेर यह से हूँ क्या आपने अपना पिछला काम मुकमल कर लिया है अगर नहीं किया तो कोई बात नहीं उसको आप थोड़ा थोड़ा करके मुकमल कर लिया है लेकिन आपका सबसे एहम काम क्या है जो भी मैं आपको बताती हूँ आपको समझाती हूँ उसको समझना काम जो है वो तो आइस्ता आइस्ता मुकमल कर लेंगे लेकिन सबसे पहले उस चीज़ को अच्छी तरह से समझें और उसके पाद उसकी मुश करें चीज़ को दोराएं लाजमी तो देखें उर्दू एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप जितना ज्यादा राइट करें इतनी आपकी लिखाई बहत्तर होती है उसी तरह पर आपको अलपास जो है वो लाइन के उपर लिखने हैं कौन सा लाइन से कितना नीचे जाएगा इसकी आपको समझाती है तो अपनी मश्ग जो है वो जारी रखिए और मेरी आप सबको यही नसीहत है कि आप थोड़ा थोड़ा काम जो है वो लाजमी किया करें ताके आप भी रोज मश्ग हो सकें तो आएए बचो आज हम देखते हैं मारा आज का उनवान क्या है तो आएए हम सब शुरू करते हैं आज हमारा सबक नमबर साथ है तो देखते हैं मारा उनवान क्या है बहुत आसान सा है जी हाँ हमारा आज का अनवान है उर्दो गिंदी बचो याद है उर्दो गिंदी मैंने आपको पहले भी करवाई थी याद है किसी को उदो गिंदी को हम लफजी लफजी गिंदी बी कहते हैं याद है सबको जी हाँ उदो गिंदी और लफजी गिंदी लफजी गिंदी एक ही मतलब हुआ इसका अचा बचो पहले हमने ग्यारा से बीस तक ये थी आपने उसकी मश्की है अगर नहीं की या कर ली है तो उसको एक दफ़ा दोबारा से दोहरा लें तो आएए आज हम करेंगे करेंगे पहले हमने ग्यारा से बीस तक की थी और हम आज करेंगे एकिस से तीस तक तो आएए शुरूर करते हैं एकिस दो एक यह पीस एकिस अगर हम मैट के लिए हाज से देखेंगे तो हम नंबर वर्ड्स ये नंबर्स ऐसे लिखते हैं एसे लिखते हैं नंबर्स दो एक वीस एकिस लेकिन अगर हम उदू में देखें तो अदद लिखते हैं दो एक दो इस तरह लिखते हैं दो एक निवीस एकिस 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 निवीस रॉमन जुवान में उर्दू में एकिस ऐसे लिखा जाता है और उर्दू में एकिस कैसे लिखा जाता है अलिफ अलिफ पुरा होगा अलिफ पहला हरफ अलिफ ताफ की छोटी शकल ये की छोटी शकल और सीन एकिस एकिस अब यहाँ पे उन्होंने कहा है मश्क अदद अदद की मश्क करने हैं हमने यानि इकिस अब यहाँ पे हम अदद की मश्क कर रहे हैं तो मैं ये वला अरेश कर देती हैं इकिस अब यहाँ पे मैं ये लक्स लिखूंगी एक मिनिट इसको थोड़ा सामें साथ करके लिख देती हैं इसको बार बार अरेश करके नहीं जिख सकती हैं इससे क्या होगा जी पहला लफ्स हमारा इकिस अलिख की चोटी शकल आप ये की चोटी शकल और सीन दूरसा लफ्स उसर नमबर है बाइस दद बाइस बे की चोटी शकल बे अलिख बाह हमजा ये ई सीन बाइस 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 बेलिख बाह हमजा ये ई सीन बाइस बेलिख बाह हमजा ये ई सीन बाइस अगला लफ्स देखें नमबर तेज अदद में दो और तीन तेज जब लिखने में होगा कैसे ते और ये मिला के सारा लफ्स आपने पूरा लफ्स जो है वो बचों मिला के लिखना है ते ये हमजा ये ई सी तेईस अच्छा बचों अब यहां भी देख सकते हैं कितने हरूफ को मिला कर तेज बनाय गया है तेज अच्छों यहां पर मैं असर रती हूँ आला गला के रूकेट थी लिखता थी जिनको मिला कर मैं आया गया है यह चोटी यह हमजा एक बारा लिख रहते हैं हमजा छोटी यह और सींस अब देखते हैं कि हमने पूरे हरूफ लिख लिख लिए हैं ते यह ते यह हमजा यह और सींस पाँच हरूफ को मिला कर बनाया गया है हरूफ को पाँच हरूफ से मिलकर तेज बना है इसी तरह आगे है 24 आगे क्या हमारे पस है लबसी किंती में जी हाँ 24 ए आगे यहाँ भी हम इसको गिन लेते हैं जी वाव 24 अच्छा बचो यहाँ पे क्या गिया गिया है देखें पहले एक दो हरफी लफ्स है यहनी चो फिर बे यह सीन बीस फिर तीन हरफी लफ्स मतलग एक दो हरफी और एक तीन हरफी लफ्स दोनों ने मिला कर क्या बनाया 24 क्या बनाया 24 इसी तरह अगला हरफ है 25 25 25 बे चे पज यह यह ची 25 चे आपने इसको बोलते कैसे हैं इसको पड़ते कैसे हैं आपने यह भी दिहान से इसका भी दिहान रखना है पच्चिस दो और पांच पच्चिस लिखने में इस तरह आ रहा है हरुपे दहजी में कौन-कौन से शामिलना है पे चे यह सी जब एक दो इन चार लेकिन चे के ओपर एक साथ डाली रही है 25 आगे 26 अच्चा बचो पता है आपको याद है 26 में छे छे यानि चे की छोटी शकल और दो चश्मी है दोनों ने मिलके कौन सी अवास पैदा की चे नहीं छे कौन सी अवास आएगी च च बीस और इसके साथ बीस च बीस एक दो तीन चार पांच और उपर शद चब बीस पांच हरूफ मिलके क्या बनाते हैं चब बीस आप इसको अच्छो इस तरह अलग अलग से हरूफ लिख सकते हैं अच्छो आपको यह पता हो आप में एक लाप्स में इतने हरूफ इस्तमाल करने हैं जैसे अगर हम चबीस की बात करें तो यहां मैंने छे पठा लिख दिया अच्छे अच्छे अब अच्छे करके लिखेगा ठीक है चौबीस इस तरह अगली स्लाइट पे चलते हैं देखते हैं अच्छे कैसे लिखा हुए है स्ताइस स्ताइस दो और साथ स्ताइस अब लिखा कैसे गया है सीन ते अलिफता सीन ते अलिफता यह तीन हरफी लाब से है सीन ते अलिफता सीन ते की छोटी शकल और अलिफ इसको मिला के लिखा गया है सता हमज़ा यही सीन इस सताइस सताइस अगला लख देखें अठाइस बचो यहाँ पर आपको पता है क्या इस्तमाल किया गया है जी हाँ दो चश्मी हे को फिर इस्तमाल किया गया है अलिफ टे और दो चश्मी हे क्या साउंड आएगी क्या आवास पैदा होगी ठा अठा अठा ठेली ठा अठा हमज़ा यही सीन अठाइस अठाइस अगला क्या है मैत में देखा जाएं तो कैसे लिखते हैं अंदिस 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 दो नो आखरी लफ्स हमारे पास क्या है? तीस यानि तीन और सिफर तीस ते ये तीस तीन तीस अब देखते हैं इसमें कौन कौन सी हरुपे थाजिशा में है? तीन यहला क्या है? तीन तीन अलिग हमजा छोपी है और आखरी क्या है? सीन सीन ते अलिग हम्राइ इतनी और आखरी हक्ता में पास सीन सीन को मैं दो बाड़ा लिख में पोशिश कहते हुआ सीन अठाइस अलिग थे अलिग था हम्राइ यही सीन अलिग एक ते और थे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ साथ हरूप से मिलकर अठाइस बन अबता है अलिग यहाँ पर मैं यह एक और अठाइस लिखूंगी अलिग और थे अलिग हम्राइस यह तेन अठाइस इसी तरह उन तीस अलिग नून ते यह ताइस सीन बचो मुझसे तो जैसे भी लिखे जा रहे हैं मैं लिख रही हूँ लेकिन आपने इसको अच्छे से इसकी मश करने अच्छे से लिखना है आखरी ते यह और सीन ठीक है अच्छा बचो यह थी हमारे हरूफे तहज्जी से लिखी गई लवजी गिंती आपने क्या करना है अब घर का काम क्या है आपका स्कूल की तरफ से दी गई वाक्षिट पर लवजी गिंती की मश करें बचो आपको जो विंटर पैक दिया गया है उसमें एक्की से तीस तक लवजी गिंती ती गई है और साथ बॉक्सिस हैं ऐसे पूरा टेबल बनाया हुआ है आपने एक्की से तीस तक लवजी गिंती की मश करनी है एक दो तीन यहीं थ्री टाइम्स आपने लिखना है उमीद करती हूँ आपको आज का लेसन अच्छे से समझा गया होगा अगर कोई मसला हो कुछ भी आपने पूछना हो आप मुझे मेसेज कर सकते हैं अपना ख्यार रखिएगा और इसकी जितनी हो सके बार बार मश कीजिए अगर आप एक दिन में नहीं कर सकते तो इसको हाफ हाफ यनि आदिया दे करके कर लें 21 से 25 तक एक दिन मश करें 26 से 30 तक दूसरे दिन मश करें और एक दिन पूरी दुबारा से लिखें ठीक है? तीन तीन दफ़ा आपने लाजमी लिखना है ताकर आपको अच्छे से लिखनी आ जाए इन्शाला ने लेसन में ने उन्वान के साथ भी मिलेंगे तब तक के लिए अपना ख्यार रखिए अल्हाँ आपज़